Poco F1 के लिए जो है काफ़ी टाइम के बाद यहाँ पे Project Elixir का रिव्यू कर रहा हूँ। जैसे कि आप में से ज़्यादा लोगों को पता ही होगा कि लास्ट रिव्यू मेरा 1.7 का आया था, उसके बाद बीमार हुआ था, तभी जो है दो मंथ तक जो है वीडियो कोई नहीं आई थी। तो अब वापस स्टार्ट किया हूँ। तो यहाँ पे जो है ये जो है हमारा 2.0 आ चुका है Project Elixir का। तो 1.7 के बाद जो भी चेंजेस हुए हैं उन सभी के बारे में आपको बताऊंगा। बैटरी बैकअप हो या फिर परफॉर्मेंस में हो या फिर सेटिंग्स में कोई चेंजेस, सभी के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चल जाए कि क्या-क्या चेंजेस हमें यहाँ पे इस अपडेट में मिल जाते हैं इसके अंदर में। बाकी परफॉर्मेंस या बैटरी कैसी है उनके बारे में भी बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहला जो चेंज हमें इसके अंदर देखने को मिलता हुआ है अबाउट फ़ोन के अंदर। अबाउट फ़ोन अगर आप देखोगे तो रिडिज़ाइन किया गया, पहले ऐसे हमें बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता था। एंड्रॉयड वर्जन में जाते हैं तो हालांकि यहाँ पे लैग करता है, काफ़ी ज़्यादा लैग करता है इस जगह पे, आप देख सकते हो। बाकी तो यहाँ नीचे नहीं करता लेकिन यहाँ पे करता है। और इसके आइकन पे टैप करोगे तो डायरेक्ट वेबसाइट पे जाओगे, ऑफिशियल यहाँ पे बताया गया, ऑफिशियल सपोर्टेड है। और यहाँ पे राहुल मेंटेनर जो कि उस टाइम पे प्रभ शायद थे, तो मेंटेनर भी चेंज है उस टाइम से अभी तक में अगर हम देखें तो। एंड सिक्योरिटी पैच हमारा जो है अगस्त 2022 का मिल जाता है। बाकी जैसा कि एलेक्सर वर्जन 2.0 देखने को मिलने वाला है और मेंटेनर राहुल है। और यहाँ पे सेलेनेक्स इन्फोर्सिंग मिल जाता है। बाकी अगर हम कर्नल की बात करें तो यहाँ पे जो है सिल्वर कोर का 10.14 देखने को मिलता है। पहले उस टाइम पे पर्फ वाला कर्नल देखने को मिला करता था, लेकिन यहाँ पे चेंज है। और सेटिंग्स में भी आपको चेंजेस मिलेगा, फ़ॉन्ट्स थोड़ा सा चेंज है, बाकी सेटिंग्स में भी थोड़ी सी सेटिंग्स अप डाउन इधर उधर मूव मूव हुई है थोड़ी बहुत। बाकी अगर हम नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे हॉटस्पॉट हमारा अच्छे से काम कर जा रहा है। यहाँ पे ऐसा कुछ ज़्यादा आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। उसी तरीके से कनेक्टेड डिवाइस के अंदर में भी आपका जो कास्ट है आप आराम से यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। और डिस्प्ले के अंदर अगर आप जाते हो तो यहाँ पे फिर जैसे कि लॉक स्क्रीन में हम जाते हैं तो यहाँ पे पहले ऑलवेज ऑन था इस जगह पे, अभी फ़िलहाल देखने को हमें नहीं मिलता, तो ऑलवेज ऑन को रिमूव कर दिया गया है। बाकी तो आपकी पूरी सेटिंग्स वही सेम देखने को मिल जाती है यहाँ पे। अगर हम फिर यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे ब्लर वैसे आप ऑफ रखना ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी आइकन सारे सेम हैं, नाइट लाइट भी आपका काम करता है। एंड यहाँ पे फुल स्क्रीन ऐप में भी अभी भी जो है सिस्टम एप्लीकेशन सपोर्टेड हमें नहीं मिलते हैं। और डिस्प्ले कटआउट यहाँ पे मिल जाता है जिसमें हाइड नोच दिया गया और उस टाइम पे नहीं मिलता था, बीच में गायब हुआ था, अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और फिर यहाँ पे एसेंस जो कि इसका पूरा कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है इसके अंदर में। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके थीम्स की, तो थीम्स के अंदर अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूं कि पहले ये जो है ये सर्कल जो कार्ड से बना हुआ है ये पहले नहीं हुआ करता था, पूरा प्लेन सेटिंग्स हुई हुआ करती थी, लेकिन अभी ऐसा है। साथ ही साथ यहाँ पे जो स्लाइडर आपको मिलता है सीक बार, ये पहले काफ़ी मोटे वाले हुआ करते थे, अभी जो है यहाँ पे काफ़ी पतले आपको देखने को मिलेंगे। तो ये थोड़े से यहाँ पे भी चेंजेस हैं। बाकी ये तो आपका पहले वाला ही है। और नीचे अगर आप आते हो तो यहाँ पे जो है आइकन्स में थोड़ा चेंज है, जैसे कि पूरी वाला आइकन न्यू मिल जाता है, या फिर आप आइकन सेम में जाओगे तो यहाँ पे भी एक दो न्यू मिल जाता है। सिग्नल में तो यहाँ पे अगर आप आओगे तो स्ट्रोक से लेकर के नीचे जितने भी आपको आइकन देखने को मिलते हैं यहाँ पे सिग्नल आइकन पहले वाले हैं, और यहाँ पे रोमन वाले से लेकर के ऊपर जितने आपको मिलते हैं सभी जो है न्यू देखने को मिल जाते हैं। वाईफाई में भी वीड वाला जो है न्यू मिल जाता है। और फिर उसी तरीके से लॉक स्क्रीन के अंदर में भी आपका यहाँ पे लॉक स्क्रीन क्लॉक स्टाइल जो दिया गया है ये पहले हमें नहीं मिलता था, तो लॉक स्क्रीन क्लॉक स्टाइल भी आप चेंज कर सकते हो, जो कि उस टाइम पे 1.7 में हमें बिल्कुल भी नहीं मिलता था, लेकिन यहाँ हमें देखने को मिल जाता है। और स्टेटस बार में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है कंबाइंड सिग्नल के जस्ट नीचे में एक लोकेशन का था इंडिकेटर, वो यहाँ से कहीं और मूव हुआ है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। ट्रैफिक इंडिकेटर पहले की तरह काम कर रहा है। टैप टू स्लीप के नीचे जो ब्राइटनेस कंट्रोल है ये न्यू देखने को मिल जाता है, जिसे आप स्टेटस बार पर डायरेक्ट होल्ड करके ड्रैग करके कंट्रोल कर पाओगे डायरेक्ट। एंड यहाँ पे बैटरी आपकी स्टाइल सेम है, लेकिन बैटरी एस्टिमेट जो है ये आपको न्यू मिल जाता है। फिर अगर हम यहाँ पे चलते हैं इसके क्यू एस के अंदर में, तो यहाँ पे जो है switch to fluid Q S style ये एक ऑप्शन आपको न्यू देखने को मिल जाता है, जो कि ये तो आपका फिलहाल इसी अपडेट में ऐड हुआ भी आप देख सकते हो किस तरीके से। तो इसको जब भी आप इनेबल करो एक बार आपको सिस्टम यूआई को जो है रिस्टार्ट करना पड़ेगा, तभी ये अप्लाई होता है। जैसे कि सिस्टम यूआई जो है यहाँ पे मैं एक बार रिस्टार्ट कर दिया हूँ, और जैसे कि ये आपका अभी अनलॉक करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरीके से अभी यहाँ पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे यूआई में आपको थोड़ा चेंजेस देखने को अब यहाँ पे मिल जाता है। उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे इसका जो है क्यूएस कस्टमाइजेशन में जाओगे तो यहाँ पे टाइल्स स्टाइल अगर आप चेंज करना चाहो क्लासिक, तो इस तरीके से क्लासिक वाला भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, ये भी आपको मिल जाता है, ये आपका इंस्टेंट हो जाता है। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। चाहो तो बैकग्राउंड का जो यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी हो वो भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो ये इस तरीके से आपका काम करने वाला। लेकिन हाँ, जब भी क्यूएस वाला करोगे तो आपको एक बार जो है सिस्टम यूआई को रिस्टार्ट कर देना है, ऑन या ऑफ दोनों में ही करना पड़ेगा, तो ये चीज़ कर देना। तो ये आपका यहाँ पे आप देख सकते हो अब ऑफ हो चुका है। नीचे फिर यहीं पे आर्टवर्क मीडिया बैकग्राउंड का जो दिया गया है ये भी हमें मिल जाता है न्यू ही। बाकी ब्राइटनेस आपका जो है ब्राइटनेस की सेटिंग पूरी पहले वाली रहेगी। क्लियर नोटिफिकेशन वाला भी मिल जाता है, यहाँ पे डाटा यूजेस आपको मिल ही जाता है ऑन ऑफ करने के लिए। एंड कॉल स्ट्रेंथ का मिल जाता है यहाँ पे, साथ साथ वाइब्रेट ऑन टच जो है यहीं पे बस टॉप पे बिल्कुल रहा करता था, अभी नीचे है। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो ये है लोकेशन वाला जो कि हमें यहाँ पे आप देखने को मिल जाता है, जो कि पहले स्टेटस बार में हुआ करता था। तो ये अब यहाँ पे मिल जाएगा। वहीं लॉक स्क्रीन के अंदर जाते हो तो लॉक स्क्रीन में वैसे आपको यहाँ पे जो है सबसे पहले तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है एज लाइटिंग, जो कि न्यू देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप चाहो तो नोटिफिकेशन कलर कर सकते हो, या फिर सिस्टम जो कि एसेंट कलर है, एसेंट कलर बेस्ड पे आप लाइट चाहो तो वो भी आप यहाँ पे कर पाओगे, और कोई चेंज नहीं है। वहीं आप एक्स्ट्राज में जाओगे तो एक्स्ट्राज में आपको बिल्कुल भी चेंजेस देखने को नहीं मिलती हैं, एक भी चेंज नहीं हुआ है 1.7 से लेकर के अभी तक में, जो कि 3-4 अपडेट आ चुके हैं, तब से अभी तक कोई चेंज नहीं हुआ यहाँ पे।
वॉलपेपर स्टाइल मिल जाता है, यहाँ पे आप देखोगे तो वॉलपेपर कलर यहाँ पे आपको मिल जाएगा, बेसिक कलर देखने को मिल जाता है। बाकी डिफ़ॉल्ट जो वॉलपेपर इसके अंदर है यही इसके अंदर आता है। एंड बैटरी की अगर हम बात करते हैं तो बैटरी के अंदर में यहाँ पे जो है आपको उतना कुछ खास चेंजेस देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला। आप देखोगे तो पूरी तरीके से सेटिंग सेम है, लेकिन ऊपर आप देखोगे तो यहाँ पे क्लियर डाटा का जो है ये न्यू मिल जाता है। बाकी बैटरी पिकअप की बात करें तो टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद 83 परसेंट बैटरी हमें यहाँ पे देखने को मिली है। वहीं पिछले में टू आवर फुल ब्राइटनेस पे प्ले किया था तो 71 मिला था। अगर फिर भी पिछले के हिसाब से बताऊँ तो बैटरी पिकअप आपको जो है सिमिलर सी मिलने वाली, बैटरी में ज़्यादा कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा, यानी कि पहले जैसे थी उसी टाइप से मिलने वाली है। और अब चलते हैं नोटिफिकेशन में, तो यहाँ कोई चेंज नहीं है। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़े चेंज मिल जाता है। जैसे कि हम यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे allow show icon when in vibrate mode मिल जाता है। तो इससे आप जो है अपने फ़ोन को वाइब्रेट मोड करोगे तो आइकन शो नहीं करता वाइब्रेट मोड का, तो यहाँ से आप उसको इनेबल कर सकते हो या फिर चाहो तो डिसेबल भी कर पाओगे। बाकी डायरेक्ट साउंड एनहेंसर काम करता है, बट लेटेस्ट आप प्रीसेट्स नहीं देखने को मिलेगा यहाँ पे बिल्कुल भी। और ऐप्स के अंदर जाते हो तो यहाँ पे भी चेंज हुआ, जैसे कि डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पिक्सल मिलता था, लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो लॉन्चर वाला मिल जाता है इसके अंदर में। तो यहाँ से जो है आप सेटिंग्स भी अबाउट सबसे पहले देखोगे तो कुछ इस तरीके से मिलता वर्जन। और यहाँ पे जो है जनरल सेटिंग्स मिल जाती है, जिसमें थीम चेंज कर सकते हो, एसेंट कलर आप इसका चेंज कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें पूरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। कस्टम कलर भी आप चेंज लगा सकते हो। और अगर आपको यहाँ पर जो है ये वॉलपेपर बेस्ड कलर आपको यहाँ पे करना है आइकन पे होम स्क्रीन के या फिर ऐप ड्रॉयर पे, तो आपको आइकन स्टाइल पे जाना होगा। और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे मिल जाता है थीम्ड आइकन, जिसमें आपको होम स्क्रीन के लिए दिया गया है। आप चाहो तो यहाँ से ऑफ कर सकते हो और यहीं से होम स्क्रीन के लिए इनेबल कर सकते हो। और फिर आप चाहो तो home screen and app drawer पे भी आपके अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरीके से ये यहाँ पे काम करने वाला है। उसी तरीके से होम स्क्रीन की भी सेटिंग्स आपको मिल जाती है इसके अंदर में, जो कि काफ़ी सारे वीडियो पहले भी आपको बताया था। तो ऐप ड्रॉयर की इसमें अंदर काफ़ी ज़्यादा सेटिंग्स है, एक एक सेटिंग्स अगर बताया तो काफ़ी लंबी इसी में हो जाएगा वीडियो। ऐप ड्रॉयर आपको मिल जाता है इसके अंदर, फिर फोल्डर की भी सेटिंग्स मिल जाती है। उसी तरीके से जेस्चर भी आप लगा सकते हो, स्वाइप अप, डबल टैप, इस सब पे। रिसेंट्स पे भी आपको मिल जाता है। तो रिसेंट पे ऐसे बाय डिफॉल्ट आपको सिर्फ स्क्रीनशॉट मिलता है, तो नीचे आप चाहो तो शेयर एंड क्लियर ऑल भी लगा सकते हो, साइड वाला क्लियर ऑल आपका हट जाएगा जैसे आप इसे इनेबल करते हो। एंड यहाँ पे आपको टास्क बार भी मिल जाता है, जो कि काफ़ी सारे वीडियो में पहले भी आपको बताया था, टास्क बार यहाँ पे मिल जाता है, एक्सपेरिमेंटल आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो इस तरीके से टास्क बार भी दिया गया है। तो ये पूरी सेटिंग्स आपको लॉन्चर के यहाँ पे मिलने वाली है। तो इस तरीके से जो हमें पूरी सेटिंग्स मिल जाती है। असिस्टेंट की बात करें तो ओके गूगल इसके अंदर काम करता है, आप इसका यूज़ कर पाओगे। बाकी फिर सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सेटिंग्स में ऐसा कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। और अभी भी आपका जो ऐप लॉक है इसके अंदर अभी भी जो है हमें सिस्टम एप्लीकेशन सपोर्टेड नहीं मिलते हैं। तो ये जो है आपका बिल्कुल वही नॉर्मल पहले की तरह रहने वाला है। आप अगर देखोगे तो सिस्टम एप्लीकेशन सपोर्टेड नहीं है। फिंगरप्रिंट अगर आप देखोगे तो बिल्कुल फास्ट मिल जाता है, तो इसका एनिमेशन ऑफ रखना ज़्यादा बेटर रहेगा। और जो फेस अनलॉक है, I R face unlock बिल्कुल काम करता है इसके अंदर में, तो आप इसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के।
और फिर यहाँ पे अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे डिजिटल वेलबींग जैसे कि देखने को मिल जाता है, जो कि अच्छे से काम कर रहा है। और सिस्टम के अंदर में आपको जो है जेस्चर मिल जाएगा, जिसमें क्विक टैप देखने को मिल जाता है। हालांकि इसका वही हाल है कि टैप करते रहोगे, काफ़ी ट्राई करोगे तब जाके काम करता है, तो ये उसी तरीके से रहने वाला है। फिलहाल हम इसे जो है अभी ऑफ कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपको यहाँ पे टैप करना पड़ेगा तब जाके ये काम करेगा। बाकी सिस्टम में नेविगेशन में कोई सेटिंग्स नहीं है, या फिर जेस्चर में भी जाते हो या फिर बटन भी जाते हो, दोनों ही आपके अच्छे से काम कर जाएंगे। दोनों की सेटिंग्स में कोई चेंजेस आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। सेम वही पहले वाली सेटिंग्स रहने वाली है, बिल्कुल भी चेंज नहीं है। और फिर यहाँ पे स्वाइप टू स्क्रीनशॉट्स भी मिल जाता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको जो है अब लेंस देखने को मिल जाता है, पहले डिलीट तक देखने को मिल रहा था। और फिर नीचे में यहीं पे जो है आपको अपडेटर भी जैसे कि देखने को मिल जाता है। और अगर हम बात करें गूगल डिस्कवर की तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और जो स्टेटस बार है इसके अंदर में भी एनिमेशन आपको अच्छा मिल जाता है, बिल्कुल पहले की तरह एनिमेशन है। एनिमेशन में ऐसा कोई प्रॉब्लम हमें नहीं मिलता। और इसके अंदर एक, एक टाइल भी आपको मिसिंग मिलेगा कि यहाँ पे एओडी का टाइल था वो मिसिंग मिल जाता है। साथ साथ नीचे थर्मल का भी रहता था एक, तो वो भी अभी देखने को टाइल्स के मामले में यहाँ पे हमें नहीं मिलता। दो चीज़ें रिमूव हुई हैं। बाकी पावर मेन्यू ज़रूर यहाँ पे रीडिज़ाइन किया गया, जैसे कि आप देख ही सकते हो कुछ इस तरीके से मिल जाता है इसके अंदर में। और फिर यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इसके स्क्रीन रिकॉर्डिंग की, तो यहाँ पे भी स्किप टाइमर मिल जाता है, जो कि थ्री सेकंड का टाइमर वो आप स्किप कर सकते हो, डायरेक्ट स्टार्ट हो जाएगा रिकॉर्डिंग। तो यहाँ स्टार्ट हो चुका है। और ये जो इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग है इसमें काफ़ी कम लैग हो रहा है, आपको यहाँ पे पता भी चल रहा होगा काफ़ी कम जो है लैग ये कर रहा है। बिल्कुल भी स्मूथ आपको यहाँ पे नहीं मिलता कि बिल्कुल स्मूथ ही रहेगा, हल्के फुल्के लैग करता है। और वॉल्यूम पैनल में आपको परसेंटेज देखने को मिल जाता है, यहाँ पे अगर आप देख सकते हो परसेंटेज मिल जाएगा, एक्सपेंड हो जाता है बाय डिफ़ॉल्ट पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है इसके अंदर में। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। वहीं ऐप ओपनिंग के अंदर ऐसा एनिमेशन में आपको दिक्कत नहीं मिलेगा, बिल्कुल स्मूथ है। तो फिलहाल यहाँ पे हमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं मिलती है, ऐप ओपनिंग आपको बिल्कुल स्मूथ वाला देखने को इसके अंदर मिल जाता है। और फिर जैसे कि नीचे आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट का है और ऊपर आपको स्प्लिट स्क्रीन ये सब मिल जाता है। और फिर अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कैमरे के बारे में, तो इसके अंदर आपको कोई भी डिफ़ॉल्ट कैमरा देखने को नहीं मिलता है। तो मैं यहाँ पे जी के में इंस्टॉल किया हूँ, जो कि बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा था। आप इंस्टॉल कर लेना इसके अंदर में, क्योंकि इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा कोई भी नहीं है। और यहाँ पे हमारा एफ एम ऐसे काम कर रहा है। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं डी आर एम इन्फो की, तो वाइड वन एल वन का सपोर्ट हमें मिल जाता है। तो नेटफ्लिक्स इन सब पे जो है एच डी पे आराम से हम वीडियो प्ले कर सकते हैं, उनमें हमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और फिर यहाँ पे हमारा जो गूगल फ़ोटो है इसके अंदर भी आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है, तो इसमें भी कोई दिक्कत हमें देखने को नहीं मिलेगी। और जो प्ले स्टोर है ये भी सर्टिफाइड ही आता है बाय डिफ़ॉल्ट ही, तो सेफ्टी नेट भी पास है, तो विदाउट रूट आप बैंकिंग ऐप भी यहाँ पे आराम से यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और फिर यहाँ पे हमारा जो है वॉलपेपर, रिसेंट वाले वॉलपेपर तो नहीं मिलते, बाकी ये वॉलपेपर स्टाइल ऑलरेडी आपको दिखाई दिया हूँ। एंड विजेट्स आपको मिल जाते हैं, सभी लेटेस्ट देखने के यहाँ पे विजेट्स भी मिल जाते हैं, तो यहाँ पे प्रॉब्लम हमें बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती है। अब कॉलिंग की बात करें तो कॉलिंग के अंदर हमारा वोल्टी काम कर रहा है, कैरेट वीडियो कॉल का बग रहेगा। बाकी जो ब्लूटूथ ऑडियो है हमारा मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे काम कर रहा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। वाईफाई कॉलिंग सेटिंग्स इनेबल कर लेना, ये भी जो है काम कर रहा है। कॉल रिकॉर्डिंग का भी यूज़ कर पाओगे, बस वही कॉल रिकॉर्डिंग में अलर्ट कर देता, बाकी तो आप अच्छे से यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग भी कर पाओगे। And AnTuTu score four lakh eight thousand मिला है। पिछले की अगर हम बात करें उस टाइम की तो फोर लाख सिक्सटीन थाउजेंड हमें देखने को मिला था, थोड़ा बहुत फ़र्क देखने को मिल रहा है। वहीं सी पी यू थ्रोटल देखें तो seventy four percent C P U throttle इस बार मिला है, जबकि उस टाइम पे नाइन्टी परसेंट देखने को मिला था। तो यहाँ पे भी जो है काफ़ी फ़र्क देखने को मिल रहा है। वहीं गीकबेंच स्कोर अगर आप देखते हो तो सिंगल में फोर सिक्स थ्री मिला है और मल्टी के अंदर वन सिक्स सिक्स थ्री देखने को मिला है, जबकि पिछले की अगर हम बात करें जब उस टाइम पे रिव्यू किया था तो सिंगल में हमारा फाइव वन एट था और मल्टी के अंदर वन एट फाइव सिक्स देखने को हमें यहाँ पे मिला था। अब गेम की बात करें, जैसे कि गेम स्पेस हमें इसके अंदर मिल जाता है, तो यहाँ पे इसमें भी काफ़ी चेंजेस है। गेम स्पेस लिखा हुआ है, टाइम आपको मिल जाता है, बैटरी परसेंटेज है, डेट मिल जाता है यहाँ पे नीचे, फिर रैम की भी मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है अब देखने को मिल जाती है, जो कि पहले खाली खाली सा हुआ करता था, सिर्फ मोड एफ पी एस ये सब जो है देखने को मिलते थे। तो अभी जो है काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। वहीं अगर हम ग्राफिक की तरफ चलते हैं तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे भी नाइन्टी एफ पी एस मिल जाता है, हालांकि हमारे में काम नहीं करेगा, बाकी सब एच डी आर अल्ट्रा तक आपको मिलेगा। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड नाइन्टी पे सेलेक्ट कर ले रहे हैं, बट सिक्सटी एफ पी एस तक ही काम करेगा, क्योंकि हमारा डिवाइस जो है यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज़ तक ही सपोर्ट करता है, तो हमारा सिक्सटी एफ पी एस तक ही काम करेगा। बाकी अगर मैं गेमिंग की बात करूँ तो गेमिंग परफॉर्मेंस इसके अंदर में आपको उतना कुछ भी फ़र्क देखने को नहीं मिलने वाला है पहले की तरह। हालांकि गेमिंग आपको ठीक ठाक अच्छी मिल जाती है, ख़राब ऐसी बिल्कुल भी नहीं है। और एक चीज़ और यहाँ पे याद रखना, अगर आपको कर्नल चेंज करना है तो ई एक्स टी वाले जो सपोर्ट, जैसे कि इसके अंदर सिस्टम ई एक्स टी सपोर्टेड है, ऐड कर दिया गया है, तो इसके अंदर भी आपको अगर कर्नल चेंज करना है तो जो है system E X T supported kernel ही फ्लैश करना है इसके अंदर में, या फिर बूट लूप पे भी आप चले जाओगे। तो इसलिए system E X T supported kernel ही आपको चेंज करना है। हो सके तो कर्नल चेंज कर लेना अगर आप गेमिंग करते हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाय डिफ़ॉल्ट पे थोड़ा उतना यानी कि उतना अच्छा आपको गेमिंग नहीं मिलेगा जितना आप चेंज करके पाओगे। तो बस यही था इसकी इस वीडियो में, और यही सारी चीज़ें हैं जो कि हमें मिल जाती हैं। और जैसे कि आपको बताया सिस्टम ई एक्स टी जो है यहाँ पे सपोर्टेड जो है ऐड कर दिया गया, तब सपोर्ट रहेगा इस अपडेट से। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.